अस्सलाम दोस्तों, मेरा नाम है फ़ख्र आसिफ बाजवा और आप देख रहे हैं Bajwa Kehta Hai यूट्यूब चैनल। रिटेंशन वीडियोस आने का सिलसिला जारी है। लाहौर कलंदर्स की वीडियो अपलोड हो चुकी है, अगर आपने नहीं देखी तो वो आप लोग देख सकते हैं इस वीडियो के बाद। इस वीडियो में हम multan sultans की बात करने जा रहे हैं जो कि लास्ट ईयर सेकंड आई थी, रनर अप थी और उससे पिछले साल की चैंपियन टीम थी, तो काफ़ी अच्छा उनके पिछले दो साल देखें तो रन रहा है। ग्रुप स्टेज में उन्होंने रिकॉर्ड विन्स हासिल की थी, नौ मैचेस जीते थे दस में से और फाइनल में जाके थोड़ी सी मुश्किलात का शिकार हो गई थी, लेकिन ओवरऑल काफ़ी अच्छी कैंपेन्स चल रही हैं उनकी। तो उनकी रिटेंशन की बात करें तो रिटेंशन थोड़ी सी उनकी डिफ़िकल्ट नज़र आ रही हैं। कुछ जो फॉरेन प्लेयर्स हैं स्पेशली उनके उनका मसला बना हुआ है, क्योंकि इस साल उनको टिम डेविड हो सकते हैं कि हाई प्रोबेबिलिटी है टिम डेविड उनको अवेलेबल नहीं हो सक हो सकेंगे। उन्होंने लास्ट ईयर प्लाटिनम में उनको पिक किया था वाइल्ड कार्ड यूज़ करके, तो इस बार उनकी कमी ज़रूर महसूस होगी प्लाटिनम में multan sultans को। अगर हम बात करें प्लाटिनम रिटेंशंस की multan sultans की, तो उसमें मोहम्मद रिजवान हम रिटेन करेंगे, ऑब्वियसली उनके कैप्टन हैं। राइली रूसो अगर अवेलेबल होते हैं तो उनको भी रिटेन किया जाएगा और अवेलेबल मेरे ख्याल में वो हो जाएंगे। उसके बाद है ओडिन स्मिथ, जो उन्होंने लास्ट ईयर डायमंड में पिक किए थे लेकिन वो खेल नहीं सके थे आगे, लेकिन हैदर अजहर जो उनके सीओओ हैं उन्होंने ये स्पेशल बताया था कि ओडिन स्मिथ को मुझे आइडिया था कि वो अवेलेबल नहीं होंगे, लेकिन उसको हमने नेक्स्ट ईयर्स के लिए पिक किया है। तो यानी इसका मतलब है कि ओडिन स्मिथ को रिटेंशन के हवाले से काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं कि ओडिन स्मिथ को वो रिटेन करेंगे। लेकिन अगर वो इस साल भी अवेलेबिलिटी का इशू होता है या वैसे होगा नहीं क्योंकि उन्होंने आप, अपने आप को साइन इन भी करवा दिया है और प्लाटिनम में साइन इन करवा दिया है, तो किसी भी एक प्लेयर का अगर होता है, अगर राइली का भी होता है इशू, तो मेरा ख्याल है डेविड मिलर पर उनको जाना चाहिए, क्योंकि इनकी तीसरी पिक है प्लाटिनम कैटेगरी में और पहली लाहौर की है, वो तो फुल है, वो उस यो वो उसको निकाल दें आप। क्वेटा की यानी दूसरी पिक है जो वर्चुअली फर्स्ट पिक है और मुल्तान की थर्ड पिक है और वर्चुअली सेकंड पिक है, तो आपको डेविड मिलर मेरा ख्याल है मिल सकता है, क्योंकि क्वेटा शायद नहीं जाएगा डेविड मिलर पर, क्योंकि उनके मिडल ऑर्डर में काफ़ी बैट्समैन ऑलरेडी मौजूद हैं। तो आपको टिम डेविड की कमी को पूरा करने के लिए मेरे ख्याल में डेविड मिलर से अच्छी चॉइस नहीं मिल सकती। तो डेविड मिलर पर जाने के लिए अगर आपको देख लें आपको जगह बनानी किस तरह है, वो सीन आपको देखना पड़ेगा। मेरा ख्याल है कि अगर ओडीन या राइली में से कोई प्लेयर नहीं आता तो आपको डेविड पर जाना चाहिए। डायमंड की बात करें तो डायमंड में इमरान ताहिर आप मेंटर बनाकर रिटेन कर सकते हैं। इमरान ताहिर की अच्छी परफॉर्मेंसेज रही हैं मुल्तान के लिए, काफ़ी सर्विसेज हैं अगर आप एक साल उनको खिलाना चाहते हैं, पिछले साल हैदर अजहर ने हमें हमारे शो में ही ये कहा था कि वो अब दो से तीन साल मज़ीद खेल सकता है इमरान ताहिर, तो अगर इस साल भी वो कंटिन्यू करते हैं तो मेरे ख्याल है उनको मेंटर बना के आप रिटेन कर सकते हैं इन डायमंड कैटेगरी। इसके अलावा डायमंड में इन, इनके टोटली तीन लोकल प्लेयर्स थे, तो एक को मैं ब्रांड एम्बेसडर बना के गोल्ड में ले जाऊंगा और बाकी दो को डायमंड में रिटेन कर लेंगे। आप शाहनवाज दहानी हैं एंड खुशदिल शाह हैं। Khushdil Shah allrounder of the tournament थे लास्ट ईयर, तो उनको भी लाजमी रिटेन करना चाहिए। और शान मसूद को मैं फिर ब्रांड एम्बेसडर बनाकर गोल्ड में ले गया हूँ। और सुहेब मकसूद पिछले साल डायमंड में, इस साल गोल्ड में हैं। परफॉर्मेंस नहीं थी उनके लास्ट ईयर, लेकिन अब मेरा ख्याल है उससे पिछले साल वो प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट थे, तो एक टूर्नामेंट ख़राब जाने पे कोई इतना मसला नहीं है, उनको दोबारा से आई थिंक रिटेन करना चाहिए और गोल्ड में रिटेन वो हो सकते हैं। तो ये आठ रिटेंशन इनकी बन गई हैं मेरे ख्याल में। हाँ जी, यस, आठ हो गई हैं। सिल्वर में कोई भी रिटेन नहीं कर रहा मैं। RTM की बात करें तो RTM आप कर सकते हैं अनवर अली या रुमन रईस में से। सिल्वर कैटेगरी में और इमर्जिंग में आमिर अजमत भी एक चॉइस है, अगर आपने RTM करना है किसी प्लेयर पे तो इनमें से किया जा सकता है मेरे ख्याल में। हो सकता है कोई और वो RTM कर लें, उनकी अब कोई अपना माइंड हो, कोई अपना कम्बिनेशन अलग बना रहे हो, ये मेरे ख्याल में ये हो सकती हैं। तो नोटिसेबल मिशन की बात करें तो टिम डेविड, मैंने आपको जैसे बताया कि उनकी कमी काफ़ी महसूस होने वाली है multan sultans को। और एक प्लेयर थी रोवमन पॉवल जो कि वेस्ट इंडीज़ के हार्ड हीटर हैं, उनको भी लास्ट ईयर इन्होंने डायमंड में पिक किया था। तो मेरे ख्याल में ओडीन स्मिथ से बेहतर है रोवमन पॉवल, लेकिन जैसे मैंने बताया कि हैदर अजहर की इंक्लाइनेशन थोड़ी सी ओडीन स्मिथ की तरफ ज़्यादा थी, तो हो सकता है ओडीन स्मिथ होते हुए दिखाई दे हमें रिटेन। अगर रोवमन पॉवल डायमंड में आ जाते हैं तो फिर मैं तो ओडीन स्मिथ को निकाल दूंगा। ओडीन स्मिथ की जगह आप डेविड मिलर पिक कर लें इन प्लाटिनम कैटेगरी, फिर रोवमन पॉवल आप डायमंड में रिटेन कर लें और इमरान ताहिर की कुर्बानी आपको फिर देनी पड़ सकती है उस केस के लिए। इमरान ताहिर को आप प्लाटिनम में भी रिटेन कर सकते हैं मेंटर बनाए बगैर। तो ये थोड़ी बहुत चेंजेस करनी पड़ेंगी, ये आई थिंक देखना पड़ेगा इसमें क्या डिफरेंट हो सकता है। प्लेयर्स की अवेलेबिलिटीज़ स्पेसिफिकली इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगी, कब से कब तक अवेलेबल रहते हैं, तो ये सारे सिनेरियो देखना पड़ेगा। लेकिन मोटा मोटा मेरे ख्याल में ये रिटेंशन और RTM पिक और नोटिसेबल एमिशन आपको मैंने multan sultans के हवाले से बता दी हैं। आपके ख्याल में कैसी हैं मेरी रिटेंशन, कमेंट सेक्शन में राय का इजहार आप कर सकते हैं। मज़ीद वीडियोस भी आती रहेंगी, आप लोग अपनी रिटेंशन भी शेयर कर सकते हैं इन कमेंट सेक्शन, तो कंपेयर हम कर लेंगे कि आप आपके जहन में क्या है रिटेंशन के हवाले से, मेरे जहन में क्या था वो मैंने आपको बता दिया है। मज़ीद वीडियोस आती रहेंगी, अपना ख्याल रखिएगा। इस वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि मज़ीद PSL की अपडेट्स और वीडियोज़ आप मिस ना कर दें।